हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस वीडियो में जो है शब्द शक्ति पढ़ेंगे। शब्द शक्ति क्या होता है, इसके कितने प्रकार होते हैं। तो इस टॉपिक से भी जो है क्वेश्चन आते हैं पेपर में। 2022 में भी ये आया था कि अभिधा शब्द शक्ति किसे कहते हैं दो नंबर में, और 2023 में जो अभी हुआ था उसमें भी क्वेश्चन आया है। उसमें दो नंबर में आया है लक्षणा शब्द शक्ति किसे कहते हैं। तो हो सकता है इस बार जो पेपर में आए वो व्यंजना शब्द शक्ति किसे कहते हैं दो नंबर में आ सकता है। तो जो मैं आपको सारी पढ़ाऊँगी बहुत ही ईजी है, ये परिभाषा कोई भी आ सकती है, तो आपको अच्छे से करना है। बाकी मैं एंड में बताऊँगी और किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जो है शुरू करते हैं। तो मैं आपको ये बात क्लियर कर देती हूँ कि शब्द शक्ति और शब्द गुण दोनों अलग अलग होते हैं, वो अपनी जगह अलग है, ये अपनी जगह अलग है, तो इसे दोनों को एक मत समझिएगा। शब्द शक्ति, जिस भाषा का व्यवहार करते हैं उसमें दो तत्व होते हैं, शब्द और अर्थ। जो ध्वनि समष्टि सुनाई पड़ती है वह शब्द है। प्रत्येक शब्द का एक विशेष अर्थ है। शब्द के इस अर्थ को बोध कराने वाली शक्ति या व्यापार को जो है हम शब्द शक्ति कहते हैं। तो इसका मतलब क्या है, जिस भाषा का व्यवहार करते हैं यानी जो हम बोलते हैं उसमें दो तत्व होते हैं, शब्द और अर्थ। यानी अभी मैं जो आपको बोल रही हूँ उसमें शब्द है और उस शब्द का जो है कुछ अर्थ है। इसका मतलब ये कि बिना अर्थ के कोई बात नहीं होती। यानी अगर आप कोई शब्द बोल रहे हो, इसका मतलब क्या है, भाषा का व्यवहार, यानी हम एक दूसरे से आपस में बात करते हैं तो उसमें जो है दो तत्व होते हैं, शब्द और अर्थ। ये आपको भी पता है, क्योंकि अगर शब्द है तो अर्थ है, अगर अर्थ है तो शब्द है। ये कुल मिला के सीधा मतलब है। मतलब बिना शब्द और अर्थ के हम जो है आपस में जो बात करते हैं वो भाषा हो ही नहीं सकती, क्योंकि शब्द और अर्थ तो हर चीज़ में, अभी जो मैं बोल रही हूँ उसमें भी शब्द और अर्थ है। बिना शब्द अर्थ के जो है हम भाषा का व्यवहार नहीं कर सकते, यानी भाषा नहीं बोल सकते हैं। आप मुझसे कुछ बोल रहे हो और मैं आपसे बोल रही हूँ, तो हम लोग किससे बोल रहे हैं, एक तो शब्द बोल रहे हैं और शब्द का क्या हो रहा है, कुछ मतलब भी है, तभी हम एक दूसरे से आपस में बात कर रहे हैं। यही जो है परिभाषा में कहा जा रहा है। और क्या बोल रहे हैं, जो ध्वनि समष्टि सुनाई पड़ती है वह शब्द, यानी समष्टि क्या होता है, जो हम अक्षर होते हैं उन्हें ग्रुप में बोलते हैं तो वो क्या होता है, समष्टि। और अगर हम बिना ग्रुप के बोलेंगे तो क्या होगा, क ख ग, तो ये अलग होगा। तो समष्टि मतलब जो हम ग्रुप में बोलते हैं वही शब्द होता है, तो वो जो सुनाई पड़ता है उसे हम क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। मतलब अगर आप का ख ग को अलग बोलोगे तो वो शब्द में नहीं आएगा, लेकिन आप उन्हीं को अगर जोड़ के बोलोगे तो वो क्या है, शब्द है। इसलिए यहाँ पे क्या बोला है कि जो ध्वनि समष्टि सुनाई पड़ती है वे क्या है, शब्द है। और आगे यही बोला है कि प्रत्येक शब्द का एक विशेष अर्थ है, यानी जो प्रत्येक हर एक शब्द है उसका कोई मतलब ज़रूर होता है। आगे यही बोल रहे हैं कि ये जो शब्द है इसी शब्द के अर्थ को क्या कर रहे हैं, हमें बोध हो रहा है, हमें पता चल रहा है कि इसका अर्थ क्या है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, शब्द शक्ति कहते हैं। यहाँ पे यही लिखा है कि शब्द के इस अर्थ को बोध कराने वाली शक्ति है या व्यापार, इसे हम शक्ति या व्यापार दोनों ही कह सकते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, शब्द शक्ति कहते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको परिभाषा अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं शक्ति के तीन प्रकार हैं। शक्ति के तीन प्रकार हैं मतलब शब्द शक्ति के जो है तीन प्रकार हैं। पेपर में ऐसा आ जाए कि शक्ति की परिभाषा लिखिए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
वो घुमा के जो इस तरीके से भी दे सकती है। इसलिए यहाँ पे मैंने लिख दिया कि शक्ति के तीन प्रकार हैं, यानी शब्द शक्ति के तीन प्रकार है। पहला अभिधा शब्द शक्ति, दूसरा लक्षणा शब्द शक्ति और तीसरा जो व्यंजना शब्द शक्ति, यानी शक्ति के सिर्फ तीन प्रकार होते हैं। तो पहले हम बात करते हैं अभिधा शक्ति की। अभिधा शब्द शक्ति, वो शब्द जो बीच में आना था वो साइड में लग गया, तो वो आप सही कर लीजिएगा। अभिधा शब्द शक्ति से किसी शब्द के प्रचलित या मुख्य अर्थ का बोध होता है, वे अभिधा शब्द शक्ति कहलाती है। तो अभिधा शब्द शक्ति में क्या होता है, इसमें जो है किसी शब्द के प्रचलित या मुख्य अर्थ का बोध होता है, यानी वो जो शब्द होता है उसमें जो है वो जो शब्द है या तो बहुत प्रचलित होना चाहिए, यानी बहुत फेमस होना चाहिए, तो वो शब्द ऐसा होना चाहिए बहुत ही मुख्य हो, यानी उस शब्द के बिना जो वो बात अधूरी रह जाए। तो वहाँ पे कौन सी शक्ति लगती है, अभिधा शब्द शक्ति लगती है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है, अपना घर सबको प्यारा होता है। आप यहाँ पे देखेंगे अपना घर सबको प्यारा होता है। अब प्यारा जो है यहाँ पे बहुत ही प्रचलित है या बहुत ही मुख्य है। अब मुख्य और प्रचलित कैसे है, मतलब यहाँ पे बात हो रही है घर की। अब अपना जो घर है वो सबको ही जो है प्यारा होता है, किसी को भी अपना घर बुरा नहीं लगता, सबको ही अपना घर बहुत प्यारा लगता है। तो यहाँ पे जो प्यारा है वो क्या है, प्रचलित, यानी बहुत फेमस, यानी सबको ही प्यारा लगता है। तो ये शब्द क्या है, प्यारा बहुत प्रचलित यानी बहुत फेमस है। तो यहाँ पे प्यारा शब्द क्या है, एक प्रचलित शब्द है, तो इसलिए ये किसका उदाहरण हुआ, अभिधा शब्द शक्ति का। दूसरा उदाहरण क्या है कि राम के पिताजी बीमार हैं। अब ये जो वाक्य है इसमें क्या है, राम के पिताजी बीमार है। बीमार को क्यों हाईलाइट किया गया है, क्योंकि ये इसमें बताया गया कि तो राम के जो पिताजी तो हैं पर वो कैसे हैं, बीमार हो गए, यानी बहुत मुख्य बात है ये, बहुत ज़रूरी बात बताई है यहाँ पे कि वो जो है कैसे हैं, बीमार हैं। तो इसलिए ये किसका उदाहरण हुआ, अभिधा शब्द शक्ति का। तीसरा क्या बोल रहा है कि अयोध्या के राजा दशरथ थे। अब यहाँ पे बात की कि अयोध्या के राजा दशरथ को क्यों किया, कि आपको ही पता है जो दशरथ जी हैं उनका नाम कितना प्रचलित है, कितना फेमस है और सब जानते हुए कि वो जो है राम जी के पिताजी तो कितने फेमस है, इसलिए ये क्या है, प्रचलित है, इसलिए ये क्या हुआ, अभिधा शब्द शक्ति का उदाहरण है। तो अभिधा भी जो पेपर में आ चुका है। और अब बात करते हैं हमारी लक्षणा शब्द शक्ति, ये भी जो है पेपर में क्वेश्चन आ चुका है दो नंबर में। अब बात करते हैं लक्षणा शब्द शक्ति। लक्षणा शक्ति या लक्षणा शब्द शक्ति बात एक ही है। जिस शब्द शक्ति से प्रचलित अर्थ या मुख्य अर्थ का बोध ना होकर उससे संबंधित अन्य अर्थ का बोध हो उसे लक्षणा शब्द शक्ति कहते हैं। तो ये भी बहुत ही सिंपल है, उसका एक तरीके से उल्टा ही है।
आपको लक्षणा से याद रखना है क्या है जिसमें लक्षण हो।
मतलब क्या है कि जिस शब्द शक्ति में क्या किसी प्रचलित अर्थ यानी कोई वर्ड है वो बहुत ही प्रचलित हो, बहुत ही फेमस ना हो और उसमें क्या हो, उसमें किसी
जो शब्द है उसमें कोई मुख्य अर्थ ना बता रहा हो, उसमें कोई मेन बात ना बता रहा हो उस शब्द में, तो ये जो दोनों चीज़ें, एक तो प्रचलित अर्थ और एक मुख्य बात, दोनों ही जिसमें ना हो और उससे क्या हो रहा है, किसी दूसरी बात का हमें पता चल रहा है, यानी अन्य अर्थ, दूसरे अर्थ का पता चल रहा है इन दो को छोड़कर, तो उसे हम क्या कहते हैं, हम उसे लक्षणा शब्द शक्ति कहते हैं। इसे हम जो उदाहरण से और समझ लेते हैं। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो आप देखोगे अगर हम इसमें अभिधा शब्द शक्ति में हमने क्या बताया था कि दो, या तो प्रचलित हो और या तो क्या हो, मुख्य अर्थ हो। लेकिन अगर ऐसी बात हम करते तो इसमें क्या हो जाता, झांसी वाली रानी हो जाता, क्योंकि रानी तो थी पर कौन सी थी, झांसी वाली। तो झांसी की रानी जो है बहुत ही फेमस थी। तो यहाँ पे अभिधा शब्द शक्ति में क्या हो जाता, झांसी की रानी। लेकिन अभी हम बात किसकी कर रहे हैं, लक्षणा शक्ति की। तो इसमें जो प्रचलित अर्थ भी नहीं होना चाहिए और मुख्य अर्थ भी नहीं होना चाहिए। तो इससे हटकर क्या बचा, मर्दानी बचा। ना ही ये प्रचलित शब्द है मर्दानी और ना ही ये क्या एक मुख्य है, क्योंकि उसमें मुख्य शब्द क्या है, झांसी की रानी, क्योंकि झांसी की रानी बहुत ही फेमस और प्रचलित है, तो इसमें मुख्य ये था। लेकिन इससे हटके क्या हुआ, मर्दानी जो है यहाँ पे लक्षणा शब्द शक्ति का उदाहरण हुआ, क्योंकि ये अन्य अर्थ हमें बता रहा है, क्योंकि वो रानी तो थी पर कैसी थी, मर्दानी थी, तो ये हमें उसमें अन्य जो है अर्थ इसके बारे में जानकारी दे रहा है। तो क्या हुआ, मर्दानी इसका सही आंसर है। ऐसे ही दूसरा देख लेते, शेर वनराज कहलाता है। अब जो शेर जो है वो प्रचलित है, सबको पता है शेर क्या है, तो शेर अभिधा शब्द शक्ति में हो जाता, लेकिन अभी हम बात किसमें कर रहे हैं, लक्षणा शब्द शक्ति पे। तो इसका सही आंसर क्या होगा, वनराज, यानी हमें और अन्य जानकारी दे रहा है, अन्य अर्थ बता रहा है, तो सही क्या है, वनराज। तो आप अपना उदाहरण मन से भी दे सकते हैं, पर यहाँ पे मैंने बहुत ही ईजी ईजी दिए तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे। तो आपको पर उदाहरण तो लिखना ही है। तो अब हम जो है व्यंजना शब्द शक्ति पढ़ेंगे, पर मैं लास्ट में आपको जो है अभी और प्रकारों के बारे में अच्छे से बताऊंगी, क्योंकि इसके अंदर भी अंदर है और वो ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ सकते हैं। तो एंड तक वीडियो देखिएगा, वरना वो आपके छूट जाएंगे और अगर पेपर में आ गए तो फिर आप नहीं कर पाओगे। तो लास्ट में मैं वो बताने वाली हूँ, तो उसे ज़रूर देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं हमारी व्यंजना शक्ति की। इसमें क्या होता है, इसमें व्यंजना शब्द शक्ति में जिस शक्ति या व्यापार से प्रचलित अर्थ एवं लक्ष्यार्थ से भिन्न किसी तीसरे अर्थ का बोध हो, उसे व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। क्या है मतलब शब्द की जिस शक्ति या व्यापार से, इसका कहने का मतलब है कि जो शब्द है उसकी शक्ति हमें कैसे पता चलेगी कि वो या तो प्रचलित भी ना हो और क्या हो, लक्ष्यार्थ से भिन्न। लक्ष्यार्थ से भिन्न समझ रहे हो, अभी हमने जो लक्षणा शब्द शक्ति पढ़ा था उसमें वो दोनों बात थी कि ये दोनों चीज़ें नहीं होनी चाहिए, तो उससे भिन्न यानी वो दोनों चीज़ ना हो इसमें भी, और किसी अन्य तीसरे यानी जो ये दोनों चीज़ भी ना हो इसमें और अभिधा शक्ति की बात भी ना हो, लेकिन किसी तीसरी बात का हमें पता चल रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। यानी सिंपल सी बात करें तो इसमें ना लक्षणा शक्ति होनी चाहिए, ना ही अभिधा शब्द शक्ति की कोई बात होनी चाहिए, कोई तीसरी ही बात का हमें पता चल रहा हो तो वो क्या होती है, व्यंजना शब्द शक्ति।
आपको परिभाषा ऐसे ही लिखनी है जैसे मैंने यहाँ पे बताई है। अब हम उदाहरण देखते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है, सूर्य डूब गया। आप देखोगे यहाँ पे ना ही किसी मुख्य अर्थ की ऐसी बात ही हो रही है, सिंपल सी बात की गई है कि सूर्य डूब गया, ना ही इसमें कुछ ऐसी मुख्य बात बताई गई हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं, सिंपल सी बात बोली कि हाँ जो सूर्य है वो डूब गया। तो ये किसका उदाहरण है, व्यंजना शब्द शक्ति। यानी हमें क्या हो रहा है, हमें किसी तीसरे अर्थ का जो है बोध हो रहा है, हमें मुख्य अर्थ भी नहीं बता रहा है इसमें, ना प्रचलित अर्थ बता रहा है, तीसरी कुछ अलग बात ही बता रहा है। तो क्या हुआ, व्यंजना शब्द शक्ति। सेकंड उदाहरण क्या है कि रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गया ना उबरे मोती मानुष चून। यानी इसमें जो है हमें ऐसी कोई मुख्य या प्रचलित बात ये का बताया नहीं जा रहा, हमें सीधा वो बता दिया इन्होंने, काव्य का जो है उदाहरण दे दिया। इसमें जो है हमें तीसरी बात का ही पता चल रहा है कि आपको भी पता है इस दोहे का अर्थ क्या है। तो ये भी जो है इसका उदाहरण है व्यंजना शब्द शक्ति का। आपको बस इतना याद रखना है, आपको परिभाषा याद रखनी है और जो ये उदाहरण दिया आपको ये याद रखना है, क्योंकि पेपर में परिभाषा ही लिखने को आएगी। अगर इससे कुछ भी आ जाए, मैंने आपको सारे ही पढ़ा दिए तो आप कर लोगे, कैसे भी क्वेश्चन आ जाए कि मैंने आपको सारे ही पढ़ाया, आप कर लोगे। अब हम बात करते हैं आगे इनके प्रकारों को और अच्छे से देख लेते हैं। थोड़ा ध्यान से समझिएगा इसे। मैंने आपको बताया था पहले ही स्टार्टिंग में कि शब्द शक्ति के जो है तीन प्रकार होते हैं, यानी शक्ति कितने प्रकार की होती है, तीन, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। ये तीनों मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। अब इसके नीचे क्या बोल रहा है कि इन्हीं के अनुसार शब्द भी तीन प्रकार के, यानी अब जो शब्द होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं इन्हीं के अनुसार, यानी शब्द शक्तियों के अनुसार शब्द कितने प्रकार के होते हैं, तीन। कौन कौन से, वाचक, लक्षक और व्यंजक। ये आपको याद रखना है, हो सकता है ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ लें। और इसी के अनुसार क्या होता है, अर्थ भी तीन प्रकार के होते हैं, यानी शब्द शक्ति के अनुसार अर्थ भी तीन प्रकार के होते हैं, वाच्यार्थ, लक्ष्यार्थ, व्यंग्यार्थ। आप देखोगे तीनों में एक ही बात है, बस इसको अभिधा का वाचक होता है, लक्षणा का लक्षक और व्यंजना का व्यंजक, मतलब इस तरीके से बना दिया है। ऐसे ही वाचक का वाच्यार्थ, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ, यानी आपको इतना अलग अलग वर्ड याद नहीं पढ़ना, एक ही है, बस उसको कुछ अलग तरीके से शब्द में शब्द की तरह बताया और अर्थ में अर्थ की तरह बताया। तो आपको बस ये याद रखना, बहुत ही ईजी है। ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछेंगे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपसे अगर पूछ ले कि अर्थ कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं, और पूछ ले कि शब्द कितने प्रकार के होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं, और शक्तियाँ तो आपको पता ही तीन प्रकार की होती हैं। तो ये आपको याद रखना, ऑब्जेक्टिव में हो सकता है आपसे पूछ लें। आज की इस वीडियो में हमने जो पूरा कवर कर लिया। अगर आपसे कोई भी क्वेश्चन आता है पेपर में तो आप बहुत आसानी से कर लोगे। इसी के साथ मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। Thanks for watching.